सभी देखने वालों को sanjeev kapoor का प्यार भरा नमस्कार। ये जो सीरीज हमारी चल रही है इसमें बहुत ही refreshing चेंज है हर चीज़ में। लाइफ में चेंज होना बहुत ही ज़रूरी है। अब देखिए, आप खाना बनाने से बोर हो जाएं तो कोई शौक़ अपना ऐसा रखें जिससे आप अपने आप को व्यस्त रख सकें, बिजी रख सकें। अब वो शौक़ फोटोग्राफी हो सकता है। अब देखिए, फोटोग्राफी बड़ी कमाल की चीज़ है। मैं जब कुछ 12-13 साल का था शायद, तब मैंने फोटोग्राफी का एक कोर्स किया। उस समय फोटोग्राफी जो थी वो कुछ अलग ही चीज़ होती थी। उस समय ना सिर्फ फ़ोटो खींच के बस उसके बाद उसको डेवलप करके प्रिंट करना, वो सब कुछ सीखा था मैंने। अब आपका शौक़ क्या है आपके ऊपर निर्भर करता है। आप फोटोग्राफी अपने फ़ोन से ही शुरू करें, कॉम्पोजिशन ठीक करना शुरू करें, थोड़ा सा उसमें एलिमेंट ऑफ सरप्राइज़ लेके आएँ, थोड़ा सा कुछ उसके अंदर अलग लेके आएँ। सेंस ऑफ एस्थेटिक्स जो है वो ढंग से होनी चाहिए, कलर की सेंस अच्छी होनी चाहिए। तो धीरे धीरे आप थोड़ा उसके बारे में पढ़ाई करें, कुछ फ़ोटो खींच के देखें, फिर देखें किस तरह से आपको कुछ रिलैक्सेशन मिलेगी। खैर, अभी रिलैक्स करने के लिए एक नींबू पानी नमकीन वाला बनाते हैं। नींबू पानी में क्या है? नहीं नहीं नहीं, आप देखेंगे कि क्या है इसमें। जीरा इसमें चाहिए मुझे। अच्छा, भून के इसे जला लेना है, मतलब ऑलमोस्ट बर्न्ड क्यूमिन, बर्न्ट कैसे जलेगा देखेंगे हम। इसको पकने देते हैं। ये जो नींबू पानी है इसकी खासियत है ये अदरक। अदरक बड़ी कमाल की चीज़ है। अदरक के अंदर भाई जो स्वाद आता है ना, वो तो क्या बताएं आपको। अदरक का जो रस है वो ज़बरदस्त होता है। अदरक हो गया, नींबू जो है ये ले लेते हैं और इसमें नींबू को ये लीजिए, नींबू के रस के लिए। और ये जो है नींबू का लुक इस ड्रिंक में। एक काम करते हैं, ये जो अदरक है ये ले लेते हैं, उसके साथ साथ कुछ पुदीने की पत्तियां। ये जो नींबू पानी है ना, कई बार तो मुझे ऐसा लगता है कि ये दवाई ज़्यादा है। डॉक्टर वगैरह पुराने ज़माने में बस इसी तरह से वेद जो हैं वो सब चीज़ें कूट कूट के बनाते थे, बढ़िया बढ़िया दवाइयाँ। बस कुछ हम भी वैसे ही बना रहे हैं ये दवाई। और सिंपल सी डिश बन रही है नींबू पानी। लेकिन ये नींबू पानी जो है ना, आप पी के कहेंगे वाह, ऐसी चीज़ पीनी चाहिए। ये हो गया तैयार। और अब मेरे पास तो है ये देखिए cocktail shaker है। अगर आप के पास ये नहीं है तो कोई बात नहीं, ज़रूरी नहीं है कि इसमें आप डाल के इसको बनाएं। ये जो है इसमें मैं इसलिए ये डाल रहा हूँ क्योंकि इसको अच्छी तरह से मिक्स करना चाहता हूँ और इसे मैं ज़रा छानूंगा भी, तो बहुत ज़रूरी है इसको छानना। और इसके साथ ये नींबू हल्का सा क्रश करना है, ये देखिए। और फिर ये जो नींबू हैं और अब इसके अंदर नींबू का रस, ये हो गया नींबू। अच्छा, नींबू मुझे कम लग रहा है तो नींबू का रस मेरे पास और है। और ये जो जीरा है, हाँ अब ठीक हो गया, ये बंद कर दिया। इसमें थोड़ा नमक और उसके साथ साथ इसमें काला नमक। अब ये जो है ये कॉम्बिनेशन ज़बरदस्त करने के लिए ये जीरा थोड़ा सा ठंडा कर लें और इसे, हाँ ये जो है इसमें से गर्मी निकल रही है। तो अब ये देखिए, ये हमारे पास जीरा, यही जीरा इसके अंदर, इसके अंदर बर्फ, थोड़ा पानी, और अब इन सब चीज़ों को पुदीने के साथ छान लेते हैं इसे। अगर आपको बिल्कुल अच्छे से छानना है तो छोटी छन्नी में छानिएगा, नहीं तो इसी तरह से थोड़ा थोड़ा जीरा आने दे सकते हैं मुंह के अंदर। और इसमें जो हमारे पास नींबू है ना, वो भी जरा मैं इसमें डालना चाहता हूँ। हाँ, इसमें जो हमने अदरक क्रश किया था ना, बस वो नहीं मैं चाहता कि अदरक मुंह में आए, बाकी जो चीज़ें हैं बाकी सब चलेंगी इसमें। ये इसमें सोडा, पुदीने के पत्ते इतने बढ़िया लग रहे हैं इसमें, वाह। जरा एक बार अच्छी तरह से इसे हिलाना पड़ेगा और ये जरा चखना भी पड़ेगा। इसका जो स्वाद है ना, मैं सोच रहा हूँ कैसा है। अगर गोलगप्पे का पानी और ये साथ में रख दिया जाए तो आप उसको भूल जाएंगे, इसको पीते रहेंगे। पी के देखिए, हाजमे के लिए जोरदार।